हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम class ten science sample question paper 2020-21 issued by the CBSE को सोल्व करने वाले हैं। इस पेपर को हम तीन पार्ट में सोल्व करेंगे और पहले पार्ट में हम Physics को सोल्व करेंगे, दूसरे पार्ट में बायोलॉजी को और तीसरे पार्ट में केमिस्ट्री को। मतलब ये पूरा वीडियो है, यानी पूरा क्वेश्चन पेपर है, तीन वीडियोज़ में पूरा होगा। आज के वीडियो में हम सेक्शन ए बी सी डी जितने भी हैं सभी सेक्शंस में जितने भी Physics के क्वेश्चंस हैं उन क्वेश्चंस को सोल्व करने वाले हैं। ठीक है, तो पहला स्टार्ट करते हैं हम यहाँ से देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री है वो Physics का क्वेश्चन है और इसमें पूछा गया है कि why does the sun appears white at noon. Noon के टाइम के ऊपर मतलब सन जो होती है वो वाइट अपीयर क्यों होती है, मतलब दोपहर के समय सूरज जो होती है वो आपको सफ़ेद क्यों दिखाई देती है, उसका रीज़न क्या है। उसका रीज़न ये है कि इस दौरान जो स्कैटरिंग होती है लाइट की, लाइट की क्या होती है, स्कैटरिंग होती है, उन सभी कलर्स की इक्वल स्कैटरिंग होती है। हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, जो सभी कलर्स हैं, ऑल कलर्स स्कैटर्स इक्वली, सभी कलर जो होते हैं इक्वली स्कैटर होते हैं, मतलब सभी की जो स्कैटरिंग होगी बराबर बराबर होगी और सभी कलर वापस में जब मिलेंगे तो वापस भी क्या मिला देंगे, व्हाइट कलर ही बन जाएगा, है ना। तो इसका आंसर हम लिख देंगे because all colours scatters equally so at the noon sun appears white. क्योंकि आपको वन लाइनर आंसर लिखना होता है तो आपको सिर्फ इसमें इतना ही लिखना पड़ेगा कि all colour scatters equally because all colour scatters equally. Okay, तो आपका क्वेश्चन नंबर फोर सोल्व हो गया यहाँ से। नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट है इसके अंदर question number five. Question number five में क्या बोला गया है, both spherical mirrors and the thin spherical lens have the focal length of minus fifteen centimetre. What type of the mirror and lens are these. मतलब दो लेंस हैं आपके पास, बोथ का मतलब क्या है कि एक लेंस है और एक मिरर है, है ना। फोकस को मैं अलग-अलग लिख लेता हूँ। क्या बोलता है ये कि दोनों का जो फोकस है एफ जो है वो माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर है। तो माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर फोकस है तो किसका है, मैं इसको आपको डिटेल में समझाता हूँ। देखिए साइन कन्वेंशन कैसे बनाते हैं। मैं, हमारे पास लेंस होते हैं दो टाइप के, एक तो होता है कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है, पैरेलल बीम कॉन्वेक्स लेंस के पास आएगा, रिफ्रैक्शन के बाद किसी एक पॉइंट पे इस प्रकार से मिला देता है। आपको सभी को पता है। एग्जाम में डायग्राम आपको बनाना नहीं है, मैं आपको ये समझा रहा हूँ ना सिर्फ सम, समझाने के लिए कि प्लस और माइनस कैसे पता करते हो आप, इसलिए ना आपको सिर्फ वन लाइन आंसर लिखना है। इसके अंदर ये इस प्रकार से आएगा कॉनकेव के अंदर, तो कॉनकेव इस प्रकार से डाइवर्ज कर देता है। इसको अगर आप पीछे बढ़ाओगे ऐसे तो इसका फोकस मिलेगा आपको यहाँ पे, इसका फोकस तो हुआ यहाँ पे और इसका फोकस हुआ यहाँ पे। अब मैं बात करता हूँ किसकी, मिरर की बात करता हूँ। तो मिरर एक तो आपके पास कॉन्वेक्स होता है, तो कॉन्वेक्स मिरर ऐसे, इसके पास अगर इस प्रकार से बीम आता है तो इसको ये इस प्रकार से रिफ्लेक्ट कर देगा ऐसे। इसको अगर आप पीछे बढ़ाओगे ऐसे तो इस पॉइंट पे मिलेंगे, तो इसका फोकस हो गया ये, ये हो गया कॉन्केव। कॉन्केव को इस प्रकार से मिलेगा और कॉन्केव यहाँ पे इस प्रकार से इस पॉइंट के ऊपर क्या कर देगा, फोकस कर देगा। ओके, तो इस प्रकार से फोकस होता है। अब साइन कन्वेंशन आपको पता है, जिधर ऑब्जेक्ट रखा हो, जैसे इन सभी का ये ऑब्जेक्ट, इसका ऑब्जेक्ट यहाँ है क्योंकि इधर से लाइट ऐसे जा रही है, इधर ऑब्जेक्ट है लाइट ऐसे जा रही है, इसका ऑब्जेक्ट यहाँ पे इसकी ऐसे जा रही है, ये ऑब्जेक्ट यहाँ पे ऐसे जा रही है। ऑब्जेक्ट की साइड में अगर आपकी फाइनल रेज कन्वर्ज होती हैं तो वो होते हैं नेगेटिव, ऑब्जेक्ट से अपोजिट साइड में जाता है तो वो क्या होता है, पॉजिटिव। क्योंकि यहाँ पे आप इसकी मेजरमेंट करेंगे ना, जैसे ये फोकल लेंथ यहाँ, ये फोकल लेंथ आपको मेजर करनी है, इस फोकल लेंथ को जब आप मेजर करेंगे इसको, इस फोकल लेंथ को, तो इसको मेजर करने के लिए आपको इस डायरेक्शन में मूव करना है और लाइट भी इसी डायरेक्शन में जाए, दोनों सेम डायरेक्शन में तो पॉजिटिव होता है। तो इसका फोकस कैसा है, पॉजिटिव है। इधर मैं देखूंगा मेजर करने के लिए मुझे पोल से स्टार्ट करना है, मुझे इस साइड में आना पड़ रहा है, ऐसे आना पड़ रहा है, जबकि लाइट कैसे जा रही है, ऐसी, दोनों अपोजिट हैं। तो इस केस में जो फोकस है वो कैसे आएगा, नेगेटिव। तो सिमिलरली इस केस का फोकस कैसा है, पॉजिटिव, और इस केस का फोकस कैसा है, नेगेटिव। इसका मतलब नेगेटिव फोकस किस में आता है, नेगेटिव आता है कॉनकेव में, वो चाहे लेंस हो और चाहे मिरर हो। और पॉजिटिव किस में आता है, कॉन्वेक्स में, वो चाहे लेंस हो और मिरर हो। तो क्या दे रखा है हमें, हमें फोकस नेगेटिव दे रखा है माइनस फिफ्टीन, तो नेगेटिव है तो मतलब क्या, माइनस फिफ्टीन से हमें कोई मतलब है, हमें साइन से मतलब था। तो इसका आंसर आपका क्या आएगा, इसका आंसर आएगा कॉनकेव। क्या आंसर आएगा इसका, कॉनकेव आएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number six. The image formed by a concave mirror is observe to be real. Concave mirror की जो इमेज है वो रियल है, इन्वर्टेड है and larger than the object, और ऑब्जेक्ट से बड़ी है। Where is the object placed. तो इसमें कुछ पोजीशंस होती हैं, आपको वो याद रखनी होती हैं। इसमें मैं आपको एक जनरल डायग्राम से सभी पोजीशंस बता रहा हूँ। जैसे इसने क्या बोला है, कॉनकेव मिरर बोला है, ये कॉनकेव मिरर होता है ऐसे ना। और कॉनकेव मिरर पे अगर आप देखते हो तो ये जो पॉइंट होता है ये पोल का पॉइंट है, ये फोकस का है, ये centre of curvature two of से रिप्रेजेंट करते हैं वो है। ऑब्जेक्ट अगर फोकस, फोकस के ऊपर और फोकस से दूर, फोकस से पीछे यहाँ कहीं भी रखा हो तो इमेज हमेशा रियल बनती है, आपको पता है इस चीज़ का। इस पे ध्यान दो आप, क्या बोलता है, इमेज रियल बनी है, इसका मतलब ऑब्जेक्ट जो है आपका फोकस से दूर रखा है, कहीं भी रखा हो चाहे। इन्वर्टेड बनी है, रियल है तो इन्वर्टेड अपने आप हो जाएगी। लार्जर देन ऑब्जेक्ट, आपको इस बात पे फोकस करना है, लार्जर देन ऑब्जेक्ट है तो ऑब्जेक्ट से लार्जर इमेज कब बनेगी। हम देखते हैं यहाँ ऑब्जेक्ट यहाँ रखते हैं तो स्मॉल बनती है, टू एफ पे रखते हैं तो equal to the, equal to the ऑब्जेक्ट बनती है। अगर मैं टू एफ और एफ के बीच में कहीं भी रखता हूँ, इस लोकेशन में अगर रख, मैं रखता हूँ टू एफ और एफ के बीच में कहीं भी, यहाँ पे अगर आप रखोगे तो जो इमेज आपकी है वो लार्ज बनेगी। तो इसका आंसर आपका क्या रहेगा, इसका आंसर रहेगा between F and two F. F और दो एफ के बीच में कहीं भी रखो आप, एफ के ऊपर भी रख सकते हो, एफ के ऊपर भी रख सकते हो, लेकिन दो एफ पे नहीं रखोगे। दो एफ पे रखोगे तो लार्जर नहीं बनेगी, दो एफ पे रखने से लार्जर नहीं बनेगी। मैं इसकी कंडीशन लिखता हूँ, जो यू जो है, यू, यू ग्रेटर देन होना चाहिए, यू क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन और इक्वल टू एफ, ठीक है, you greater than equal to क्या होना चाहिए, एफ, और लेस देन कितना होना चाहिए, टू एफ। तो टू एफ यहाँ पे टू एफ से तो छोटा, मतलब इधर जाएगा तो छोटा हो जाएगा, और यहाँ तक रहेगा तो टू एफ से क्या हो जाएगा, बड़ा। अगर ये कंडीशन है, ये कंडीशन है इस प्रकार से, यानी U greater than greater than equal to F and less than क्या है, टू एफ है, तो क्या बनेगी, रियल इमेज बनेगी, इन्वर्टेड बनेगी और लार्जर बनेगी। ओके, दूसरा पार्ट इसका है, उसमें क्या बोला गया है कि name the part of the lens through which ray light pass without suffering any deviation. Lens के उस पार्ट का नाम बताओ जहां से बिना डेविएशन के जाती है। तो लेंस अगर आप बना के देखो, देखो लेंस इस प्रकार से बनता है ये, और ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट, इसमें से ऐसे कोई भी रे गुजार दो, ऐसे वो अनडेविएटेड गुजर जाती है इस प्रकार से। तो ये जो पॉइंट है इसको हम बोलते हैं ऑप्टिकल सेंटर ऑफ लेंस। तो लेंस के ऑप्टिकल सेंटर में से अगर कोई भी लाइट पास होती है तो अनडेविएटेड चली जाती है। क्वेश्चन नंबर सेवन के ऊपर आते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या है, in the arrangement shown in the figure there are two coils wounded on a non conducting cylindrical rod. जैसे ये आप एक सिलेंड्रिकल रोड दिखाई दे रही है आपको, इसके ऊपर दो कॉइल्स हैं, एक कॉइल्स ये है और जो दूसरी कॉइल है, दूसरी कॉइल ये, ये दो कॉइल हैं। ओके, आगे क्या बोला है क्वेश्चन में, आगे क्वेश्चन में बोला गया है कि initially the key is not inserted in the circuit, की नहीं की थी मतलब सर्किट ऑफ था। Later the key is inserted and then removed shortly after, key डाली और फिर तुरंत निकाल ली। What are the observations that can be noted from the galvanometer reading. तो गैल्वेनोमीटर की रीडिंग में क्या ऑब्जर्वेशंस देखेंगे, तो यहाँ आप ध्यान से देखें, जैसे ही मैं इस की को ऑन करता हूँ तो इस सर्किट में करंट ग्रो करेगा। सर्किट में करंट ग्रो करेगा तो उसके कारण क्या होगा कि ये जो रोड है, ये जो रोड है, इस रोड के अंदर क्या होगा, मैग्नेटिज्म आएगा, मैग्नेटिक फील्ड बन, मैग्नेटिज्म आएगा, मतलब ये मैग्नेट बन जाएगी। और वो जो मैग्नेटिक फील्ड है वो जो कॉइल नंबर दो है, ये जो दो नंबर कॉइल है, इस कॉइल के साथ लिंक होगा, और इस कॉइल के साथ लिंक होगा तो इसमें ई एम एफ इंड्यूस होगा, और ई एम एफ इंड्यूस होगा तो गैल्वेनोमीटर में है ना डिफ्लेक्शन क्या होगा, आएगा, मतलब अचानक से गैल्वेनोमीटर क्या करेगा, इस प्रकार से आपका ऐसे डिफ्लेक्शन दिखाएगा। जैसे गैल्वेनोमीटर, ये इस प्रकार से गैल्वेनोमीटर में नीडल है तो गैल्वेनोमीटर की नीडल क्या करेगी, ऐसे डिफ्लेक्शन को दिखाएगी। और जैसे ही आप की को बाहर निकालोगे तो डिफ्लेक्शन क्या हो जाएगा, जीरो की तरफ आ जाएगा। तो इसका ऑब्जर्वेशन हमने देखा कि गैल्वेनोमीटर क्या करेगा, सडन डिफ्लेक्शन शो करेगा। Okay, galvanometer sudden deflection show कर देगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं क्या बोलता है question number eight. Draw the magnetic field lines around a straight current carrying conductor. कोई भी स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर है तो स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर बना लो आप। ये स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर है, यहाँ पे करंट की डायरेक्शन नहीं दी गई है तो आप अपनी मर्जी से मान लो, मैंने करंट मान लिया मेरी मर्जी से ऊपर की तरफ। और स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर में जो डायरेक्शन ऑफ करंट होती है, क्या डायरेक्शन ऑफ करंट नहीं, magnetic field, direction of magnetic field किसे दी जाती है, वो दी जाती है right hand, right hand thumb rule, right hand thumb rule से दी जाती है। और राइट हैंड थंब रूल में आपको पता होगा राइट हैंड का जो थंब होता है उसको हम करते हैं along the direction of current. तो इस डायरेक्शन में आपका क्या आ जाएगा, थंब आ जाएगा। तो जो राउंड फिंगर्स होंगी वो राउंड फिंगर्स रिप्रेजेंट करेंगी डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड को। तो मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे देखेंगे तो कर्व्ड फिंगर आपकी इस प्रकार से जाएँगी। तो इसके कारण आपको जो मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्स बनानी है वो कुछ इस प्रकार से बनानी है। तो इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट हुआ। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या है, two unequal resistance are connected in parallel, parallel में कनेक्ट किए गए हैं। तो डायग्राम आप साथ साथ बनाते चले जाओ। दो रेजिस्टेंस हैं आपके पास, अनइक्वल हैं, वो इस प्रकार से पैरेलली कनेक्ट कर दिए गए। पहले को मैंने आर वन बोल दिया, दूसरे को क्या बोल दिया, R two. If you are not provided with any other parameter, इसके अलावा आपके पास और कोई पैरामीटर नहीं है, यानी easy numerical values of I and R, मतलब आपको न करंट का पता और न रेजिस्टेंस का पता। What can be said about the voltage drop across two resistors, तो दो रजिस्टर के अक्रॉस की वोल्टेज ड्रॉप के बारे में आप क्या कह सकते हो। वोल्टेज ड्रॉप का मतलब इस प्रकार से अगर मैं बैटरी कनेक्ट करता हूँ, इन दोनों के साथ अगर बैटरी कनेक्ट करता हूँ, तो वोल्टेज ड्रॉप का मतलब है कि व्हाट वुड, ये क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से लिखा जा सकता है, what would potential difference across R one and R two. Voltage drop का मतलब है कि उनके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा।
अब देखो आपको पता है ओम्स लॉ से V is equal to I R होता है, तो आप कहोगे अगर मुझे आई का आर का पता हो तो मैं वी बता सकता हूँ, है ना। लेकिन ये क्या कहता है, आपको न तो आई के बारे में पता और न आर के बारे में पता, और फिर भी आपको वी के बारे में बताना है। तो ध्यान दीजिएगा, आपको प्रॉपर्टी बताई गई थी पैरेलल कॉम्बिनेशन की, और वो प्रॉपर्टी क्या होती है कि जब रजिस्टर पैरेलली कनेक्ट होते हैं तो उनका जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है वो सेम होता है। पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है पैरेलल कॉम्बिनेशन में? सेम होता है। तो ये दोनों कैसे कनेक्ट हैं? पैरेलल में कनेक्ट हैं। तो यहाँ पे जो पोटेंशियल डिफरेंस है ना वो दोनों का क्या है? सेम है। इसका जो सेकंड पार्ट अल्टरनेटिव आपको दिया गया है उसमें क्या पूछा है, some work is done in moving a charge Q from infinity to point A in space. यानी स्पेस के अंदर कुछ इस प्रकार से है, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि ये कोई इनफाइनाइट पोजीशन है और यहाँ से मैं किसी चार्ज को मूव करके लेके आया यहाँ तक, तो मेरे पास कुछ वर्क डन हुआ जिसको मैंने क्या बोला, डब्लू बोला। The potential of the point A is given as V. तो ये जो पॉइंट था, ये जो पॉइंट ए था, इसका पोटेंशियल को वी से रिप्रेजेंट किया गया। What is the work done to move this charge from infinity in term of Q and V. तो क्यू एंड वी की फॉर्म में ये जो वर्क डन था, ये वर्क डन डब्लू, ये कितना हो जाएगा। तो देखिए इन्फिनिटी से आप यहाँ तक लेके आए तो डब्लू वर्क डन हुआ, अब ए से वापस इन्फिनिटी पे ले जाओगे तो डब्लू ही वर्क डन आपको करना पड़ेगा, और उसके लिए जो पोटेंशियल का फार्मूला होता है वो होता है V is equal to W divided by Q. Q का कैपिटल क्यू से लिखा है तो कैपिटल क्यू, और यहाँ से डब्लू का फार्मूला क्या हो जाएगा, potential V into charge Q. तो इतना वर्क डन जो है W is equal to V into Q करना पड़ेगा। आपको ओनली फॉर्मूला लिखना था यहाँ पे, ज़्यादा कुछ नहीं लिखना था। तो आपका आंसर यहाँ पे क्या होना था, W is equal to V into Q, ये आपका यहाँ पे आंसर लिखना था। क्वेश्चन नंबर दस, टेंथ क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर टेन बायोलॉजी का है, बायोलॉजी पर्सन हम कर नहीं रहे हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, उसके बाद ये बायोलॉजी के क्वेश्चन या केमिस्ट्री के क्वेश्चन हैं। Physics का नेक्स्ट क्वेश्चन जब आएगा वो देखते हैं कहाँ आएगा Physics का नेक्स्ट क्वेश्चन। ये आया, ये आया question number nineteen, question number nineteen आएगा।
कमलो देख लो।
क्वेश्चन नंबर नाइनटीन क्या है, इसमें आपको एक पैसेज दिया गया है, उसके इसमें से आंसर निकालना है, बहुत ही आसान सा बनेगा इसमें। इसमें लिखा है कि Sumati wanted to see the stars of the night sky. Okay, she knows that she needs a telescope to see these distant stars. She find out the telescope which are made of the lenses और कॉल्ड द रिफ्रैक्टिव टेलीस्कोप. मतलब लेंस से जो टेलीस्कोप बनता है उसको रिफ्रैक्टिव टेलीस्कोप बोलते हैं। इस यहाँ से इसको अंडरलाइन कर लो, काम की बात आई हमारे पास। रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप कौन सी टेलीस्कोप होती है जो लेंसेज से बनती है उसको रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप बोलते हैं।
And one of which are made of the mirrors called reflecting telescope. ये दूसरा क्वेश्चन आपके पास बन गया। जो मिरर्स से बनती है उसको रिफ्लेक्टिंग बोलते हैं, और जो लेंस से बनती है उसको हम रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप बनते हैं, बोलते हैं। ओके, ठीक है, पैसेज को आगे पढ़ो। आगे पैसेज में क्या है, so she decided to make a refracting telescope. तो उसने रिफ्रैक्टिंग बनाने का डिसाइड किया, मतलब उसने लेंसेज वाली बनाई। She bought two lenses L one and L two, out of which L one was bigger and L two was smaller. एक बड़ा है एक छोटा है। The larger lens gathers and bends the light while the smaller lens confine the image. मतलब बड़े वाला लेंस लाइट को यहाँ से देखो, ये देख रहे हो, ये बड़े वाला लेंस लाइट को ले रहा है, गैदर मतलब ले रहा है, ठीक है, और जो छोटे वाला लेंस था, ये वाला लेंस, ये इसको कॉन्फाइन करके इमेज बनाता है वापस। Big thick lens are more powerful. यहाँ पे इस बात को अंडरलाइन करके रखो आप कि जो बड़े लेंस होते हैं, थिक होते हैं, वो ज़्यादा पावर के होते हैं, है ना। तो यहाँ पे बड़ा कौन है, एल वन। तो एल वन का, एल वन की पावर क्या है, मोर पावर है, और एल टू की पावर क्या है, लेस पावर है, क्योंकि स्मॉल है ना, स्टेटमेंट में बोल रखा है इसने साफ साफ। So to see far away she needed a big powerful lens. Unfortunately she realised that big lenses are very heavy. उसको पता चला कि बिग लेंसेज तो बहुत हैवी होते हैं। Heavy lenses are hard to make and difficult to hold the right place. और क्योंकि लेंस बहुत हैवी है तो उसको बनाना भी मुश्किल है और एक जगह रखना भी मुश्किल है। Also since the light is passing through the lens, the surface of the lens has to be extremely smooth. Any flaws in the lens will change the image. यानी लेंस जो है बहुत ही स्मूथ होना चाहिए, अगर वो उबड़ खाबड़ हुआ तो फिर इमेज सही नहीं बनेगी। It would be like looking through dirty window. मतलब अगर वो जिग जग हो गया या फिर उसमें सफाई अच्छे से नहीं आई तो उसी प्रकार से होगा जैसे आप एक विंडो के अंदर देखते हो और विंडो साफ नहीं है तो आपको धुंधला दिखाई देता, साफ दिखाई नहीं देता। ये आपका पास पैसेज था। अब इसमें से आंसर्स पूछे गए हैं कुछ, क्या क्वेश्चंस पूछे गए हैं, क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं उसका आंसर आपको इसमें से ढूंढने हैं। देखिए क्या है, based on the diagram shown, जो डायग्राम था, what kind of lens would Sumati need to make the telescope. Diagram को आप ध्यान से देखें और इस डायग्राम को देख के आपको क्या लग रहा है कि ये जो लेंसेज हैं L one and L two, ये कौन से लेंसेज हैं। जैसे यहाँ पे ये एल टू लेंस था, यहाँ पे एल वन लेंस है, कौन से लेंस हैं। तो आप देख रहे हो कि ये पैरेलल बीम आ रहा था, ये पैरेलल बीम यहाँ पे इस प्रकार से कन्वर्ज हो रहा है, है ना। तो मतलब ये कन्वर्जिंग लेंस है और कन्वर्जिंग लेंस मतलब कॉन्वेक्स लेंस है। तो इसका आंसर क्या रहेगा, इसका आंसर क्या रहेगा, कॉन्वेक्स लेंस। इसका आंसर क्या हो गया, कॉन्वेक्स। दूसरा, दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा गया है, if the power of lens L one and L two are in the ratio four ratio one, power का रेशियो दे दिया, यहीं लिख देते हैं P one by P two Four divide by one, P one by P two, power of lenses L one L two one. What would be, आगे क्वेश्चन पूछा गया है, what would be the ratio of the focal length of L one and L two. Focal length का रेशियो बताना है, तो कैसे बताओगे? देखो बहुत ही सिंपल सा है, आपको पता है जो पावर होती है ना, पावर, पावर का फॉर्मूला क्या होता है, P is equal to one divided by F होता है। तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, इसको आप ऐसे लिख सकते हो, आपको क्या गिवन है, आपको गिवन है P one divided by P two, तो पी वन को आप लिख सकते हो one divided by F one, P two को लिख सकते हो one divided by F two, that is equal to क्या दे रखा है, फोर रेशियो वन। इसका मतलब क्या हुआ, F two divided by F one आपके पास आएगा वो फोर बाई वन आएगा, and F two ratio F one जो है वो आएगा फोर रेशियो वन। तो आपका आंसर क्या आएगा, answer B is the correct. Thirteenth, thirteen नहीं, इसका जो थर्ड पार्ट है नाइनटीन्थ का, वो थर्ड पार्ट क्या है वो देखिए। What is the formula for the magnification obtained with a lens. एक लेंस से मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला क्या होता है, तो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला आपने याद किया होगा, एम इज इक्वल टू जो फॉर्मूला होता है लेंस के लिए वो वी अपॉन यू होता है। क्या होता है, वी अपॉन यू, या फिर होता है H two divided by H one. H two क्या है, इमेज हाइट, एच वन क्या है, ऑब्जेक्ट हाइट। क्या कौन सा आंसर मिलेगा देखेंगे, ratio of height of image to the height of the object, तो यही आंसर सही है, image height H two divide by H one वाला। फोर्थ पार्ट क्या है, फोर्थ पार्ट में क्या पूछा गया है, Sumati need some preliminary experiment with the lenses and found out that the magnification of the eye piece L two, eye piece क्या होता है, जो आई की तरफ होता है ना उसको हम आई पीस बोलते हैं। तो एल टू जो था, देखो इस डायग्राम में देखो, ये जो एल टू है ये, ये आई की तरफ है, सो इसको आई पीस बोलते हैं। और ये जो एल वन है ये ऑब्जेक्ट की तरफ है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, ऑब्जेक्टिव बोलते हैं। आई की तरफ होता है उसको आई लेंस बोलते हैं, ऑब्जेक्ट की तरफ होता है उसको क्या बोलते हैं, ऑब्जेक्टिव। मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, ये जो एल वन है इसको ऑब्जेक्टिव बोला जाएगा, इसको क्या बोला जाएगा, ऑब्जेक्टिव, ठीक है। आई की तरफ है इसको हम क्या बोलेंगे, आई लेंस बोलेंगे, या इसको आई पीस कहेंगे, ठीक है। या आप लिखा हुआ भी है आई पीस है ये। L is 3. If in her experiment with L2 she found an image at 24 centimeter from the lens, at what distance did she put the object? इसने देखो सिंपल से एक बात में ये बोला गया है कि उसने जो मैग्निफिकेशन थी, क्या थी मैग्निफिकेशन थी ना अम, वो कितनी थी, 3 थी। ये लिख रखा है यहाँ पे देखो, मैग्निफिकेशन 3 बताता है।
ठीक है। और फिर क्या देखता है वो, ये देखती है कि she found an image 24 centimetre from the lens. उसको मिलती है कि लेंस से जो इमेज बनती है, इसका मतलब जो, जो वी बनती है वो कितने पे बनती है, वो बनी इसकी 24 सेंटीमीटर के ऊपर, ठीक है। तो ये पूछता है कि इसका जो ऑब्जेक्ट है ना वो कहाँ होगा। तो आप देखो इमेज जो है वो यहाँ पे इसकी रियल इमेज है, और इमेज रियल है तो इसका मतलब मैग्निफिकेशन रियल इमेज के लिए माइनस की होती है, तो साइन कन्वेंशन के अकॉर्डिंग माइनस थ्री आपको लिखना पड़ेगा। आपको अभी भी फॉर्मूला बताया था कि मैग्निफिकेशन एम का फॉर्मूला होता है V divided by U, values put करते हैं। मैग्निफिकेशन है हमारे पास यहाँ पे माइनस थ्री, तो ये आपके पास हो जाएगा minus three that is equal to V कितना है twenty four and divided by U, okay. तो you is equal to आपके पास हो जाएगा twenty four divide by minus three that is equal to minus eight centimetre. तो आंसर कितना हो गया एट। माइनस यहाँ पे नहीं लगा रखा, यहाँ पे माइनस का मतलब क्या है कि ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस हमेशा माइनस ही होती है ना, इसलिए यहाँ पे ये माइनस आया है। हालांकि इसने माइनस यहाँ पे लगा नहीं रखा, हिसाब से लगाना चाहिए था। अगर आपको नहीं भी मिलता है तो कोई दिक्कत नहीं है, बट आप ध्यान रखेंगे ये आंसर कितना आया minus eight centimetre.
Fifth part question number 19 का, Sumati bought not so thick lenses for the telescope and polished them. What advantage if any would she have with her choice of the lenses. उसने जो लेंस सेलेक्ट किए उसके साथ क्या एडवांटेज मिल सकती है वो हमें देखना है। देखिए पहला क्या है, she will not have, she will not have any advantage as even thicker lenses would give clearer image. मतलब ये बोलता है कि कोई खास एडवांटेज नहीं मिलेगी, कोई थिक लेंस भी है ना क्लियर इमेज दे सकते हैं। पहला स्टेटमेंट इसका ये ठीक है। दूसरा क्या बोलता है, thicker lenses would have made the telescope easier to handle. तो थिकर लेंसेज हैं वो ईजियर टू हैंडल बना देंगे। और सी वाला जो पार्ट है वो क्या बोलता है, not so thick lenses would not make the telescope very heavy and also allow considerable amount of light to pass. देखिए ध्यान दीजिए उसने क्या किया था, Sumati bought not so thick, not so thick बोला था उसने, मतलब ज़्यादा मोटे नहीं खरीदे थे उसने लेंस, है ना। और सी पार्ट में क्या बोलता है, not so thick lenses would, would not make the telescope very heavy, मतलब जो ज़्यादा थिक लेंस नहीं होंगे वो ज़्यादा हैवी टेलीस्कोप को नहीं बनने देंगे, टेलीस्कोप लाइट वेट रहेगी। आप याद ध्यान दीजिए, देखो इस लाइन में क्या लिखा था, यहाँ पे इस लाइन में लिखा था कि इसको, इस लाइन को देखो आप, फिर से इसको मैं अंडरलाइन करता हूँ, इसमें ये लिखा है कि heavy lenses are hard to make and difficult to hold the right place. मतलब जो हैवी लेंसेज होते हैं ना उनको अच्छे से होल्ड नहीं कर सकते हम, और हैवी लेंस होगा मतलब थिक लेंस होगा। तो यहाँ पे सी में बोला कि नॉट सो थिक लेंसेज, तो इसका मतलब आपको ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। आंसर यहाँ से आपका क्या है, सी वाला है। नेक्स्ट देखते हैं।